पिछले वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आप Daily 100 MCQs का PPT कैसे बना सकते हैं। सेम उसी तरह से दोस्तों आज मैं आपको ये सिखा देता हूँ कि आप YouTube पर पढ़ाने के लिए Daily 100 MCQs की PDF कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में जो मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूँ ये दोस्तों कॉपी पेस्ट करने का तरीका है, लेकिन कॉपी पेस्ट भी दोस्तों हम लोग इतने स्मार्ट तरीके से करेंगे कि हमारा जो है बहुत ही कम समय में, यानी कि मात्र पाँच मिनट में हमारा PDF बन के रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे करना है आइए जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यानी कि दोस्तों आपका जो पहला स्टेप होगा वो ये होगा कि आपको सबसे पहले ब्राउज़र ओपन कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आपको ब्राउज़र में टाइप करना है top 100 important MCQs in Hindi. ये लिख करके दोस्तों आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों मैंने 100 लिखा है, आप 200 लिख सकते हैं, 500 लिख सकते हैं, 1000 लिख सकते हैं, जितना दोस्तों आपको चाहिए उतना दोस्तों आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जब दोस्तों आप इस तरह की कीवर्ड लिख करके गूगल पे सर्च करते हैं तो दोस्तों आपके सामने ऐसे बहुत सारी वेबसाइट आ जाती है जहां दोस्तों आपको 100 MCQs एक ही जगह पे मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों मैं क्या करता हूँ, ये वाला वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ। ऐसे बहुत सारे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ये है, ये है और ये भी है। ठीक है, तो आप कोई भी एक जो है वेबसाइट यहाँ से ओपन कर लेंगे। तो यहाँ से दोस्तों मैं ये वाला ओपन कर लेता हूँ। जब दोस्तों हमारा ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों हम लोग नीचे आएंगे, उसके बाद देखेंगे कि हाँ यहाँ पे जो है 1000 MCQs है या नहीं है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे 50 तक है। अगर आपको इससे ज़्यादा चाहिए तो आपको नेक्स्ट पेज पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों एक पेज में 50 है, दूसरे पेज में फिर 50 है, इस तरह से यहाँ पे है। ठीक है, ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे एक बार में 50 ही बन पाता है। इसलिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ से दूसरे वेबसाइट पे आता हूँ। ठीक है, इस पे आता हूँ important top 100 GK question in Hindi. तो दोस्तों दूसरा वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए One Liner GK है और यहाँ पे ये कितने क्वेश्चन है थोड़ा सा मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। ठीक है, लगता है कि ये जो है 100 हो जाएंगे। तो जब इस तरह की चीज़ें हम लोग वेबसाइट पे ढूंढ लेते हैं तो उसके बाद हमें कॉपी पेस्ट कैसे करना है वो भी स्मार्ट तरीके से, वो दोस्तों अब हम लोग जानते हैं। यानी कि अब दोस्तों हमारा दूसरा स्टेप स्टार्ट होता है। पहले तो दोस्तों कोई एक वेबसाइट ढूंढना है जहां पे हमें बहुत सारे जीके के क्वेश्चन आंसर मिल जाए। ठीक है, दूसरा स्टेप दोस्तों ये होगा कि आपको न्यू टैब ओपन कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है, यानी कि गूगल में आपको लिखना है जस्ट रीड क्रोम एक्सटेंशन, ठीक है। आप यहाँ पे गूगल में टाइप करेंगे जस्ट रीड क्रोम एक्सटेंशन और आपको एंटर कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप गूगल में जस्ट रीड क्रोम एक्सटेंशन लिख करके सर्च करेंगे तो आपको इसका लिंक सबसे ऊपर में मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जस्ट रीड के ऊपर क्लिक कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये वाला एक्सटेंशन जिसका नाम है जस्ट रीड आपको अपने ब्राउज़र में ऐड कर लेनी है। ऐड करने के लिए दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे ऐड टू क्रोम के ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का मैसेज पॉपअप होगा तो आपको ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। बस इतना करते ही दोस्तों ये जो एक्सटेंशन है ये डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपके ब्राउज़र में यहाँ पे ऐड हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये यहाँ पे शो होने लग गया है। अगर यहाँ पे ये एक्सटेंशन शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, इस एक्सटेंशन वाले आइकन पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये एक्सटेंशन मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इसे पिन कर देना है तो फिर ये यहाँ पे दिखने लग जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसका काम हो गया है, इसे क्लोज कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जी के जी एस वाली वेबसाइट पे आएंगे। उसके बाद दोस्तों हमें कुछ भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको क्या करना है, बस आपको इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट जो है ये कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखने लग जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि सभी कंटेंट यहाँ पे शो होने लग गया है। अभी देखिए यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नहीं चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे डिलीट बटन दिया गया है तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर दोस्तों आप क्या करेंगे, बाकी चीज़ों को इस तरह से डिलीट कर देंगे, ठीक है। और जहाँ से आपको चीज़ें चाहिए वहाँ तक आप यहाँ पे रहने देंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे और उसके बाद दोस्तों जैसे कि ये सारी चीज़ें हमें नहीं चाहिए तो इस पर क्लिक करके हम लोग इसे डिलीट कर देंगे कुछ इस तरह से। तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, पेज को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर लेना है, इसे नीट एंड क्लीन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। ये जो डिलीट आइकन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये सारी चीज़ें हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये जो आइकन आपको दिख रहा है प्रिंट का, आपको इस आइकन पे क्लिक कर देना है, इस प्रिंट वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पे शो होने लग जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है सेव एज PDF और आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों ये आपसे पूछेगा कि आप इसे कहाँ सेव करना चाहते हैं। यहाँ से दोस्तों मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद दोस्तों इसका नाम तो दिया हुआ है। अब यहाँ पे हमें सिर्फ सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये PDF हमारा यहाँ पे शो होने लग गया है। यहाँ पे दोस्तों इसका नाम देख सकते हैं, important top 100 GK question and answer in Hindi 2023।
इसे दोस्तों मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ कि ये जो है वही PDF है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो है हमारा वही वाला PDF है जो अभी हमने बनाया है। तो दोस्तों आपने देखा कि कितनी आसानी से जो है हम 100 क्वेश्चन की PDF बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो है कि हम लोग क्या करेंगे, एक न्यू टैब ओपन करेंगे और दोबारा से दोस्तों हम लोग यही चीज़ें सर्च कर लेंगे, top 100 important MCQs in Hindi. और जैसे ही दोस्तों ये चीज़ें हम लोग लिख करके सर्च करेंगे तो हमारे सामने बहुत सारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, कोई भी एक वेबसाइट ओपन कर लेना है। तो दोस्तों इस बार मैं ये वाला वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ और जैसे दोस्तों मैं लिंक पे क्लिक करूँगा तो हमारे सामने जो है कुछ इस तरह का वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि top 100 important GK question in Hindi आगे है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि बहुत सारे सवाल हैं। एक बार मैं नीचे तक देख लेता हूँ कि इसमें जो है कितने हैं। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ऑलरेडी जो है 100 MCQs इसमें हैं। ठीक है, जब ये आपको मिल जाएगा, यानी कि जब दोस्तों आपको किसी वेबसाइट पे इस तरह का कंटेंट, इस तरह का बिल्कुल सीरियल वाइज में एक ही पेज के ऊपर जो है बहुत सारा क्वेश्चन आंसर मिल जाए, जब दोस्तों ये कंटेंट वेबसाइट पे मिल जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जस्ट रीड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से डिलीट बटन, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डिलीट आइकन पे क्लिक कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आपको जो चीज़ें चाहिए उसे आप रहने देंगे और जो नहीं चाहिए दोस्तों आप उस पर क्लिक करके इस तरह से आप डिलीट कर लेंगे। ठीक है, और ये सारी चीज़ें दोस्तों जब आपका हो जाएगा और ये सारी चीज़ें होने के बाद दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से जो है इस कंटेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे माउस कर्सर को रखूँगा और फिर दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और फिर मैं यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट कर दूंगा इस साइड। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, माउस का पहिया इस तरह से घुमाते जाना है अपनी साइड और इस तरह से ये सेलेक्ट होता जाएगा, यानी कि पेज ऊपर चलता जाएगा और इस तरह से चीज़ें सेलेक्ट होता जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सभी कंटेंट को माउस से सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ तक हमने जो है कंटेंट को सेलेक्ट कर लिया है। इस तरह से दोस्तों आप कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, यहाँ से आप इसे कॉपी करेंगे। उसके बाद दोस्तों इसका काम खत्म हो जाता है तो इसे अब हम लोग क्लोज कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, अपने लैपटॉप या पीसी में MS Word ओपन करेंगे। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों मैं MS Word ओपन कर लेता हूँ। हमें क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, यानी कि कीप टेक्स्ट ओनली। ठीक है, आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो ये यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, बीच में क्लिक करना है, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आप इसका फॉन्ट साइज यहाँ से बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं फॉन्ट साइज 1616 रख देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों आप फॉन्ट आपको चाहिए जो आपका फेवरेट फॉन्ट है वो फॉन्ट दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं निर्मला यूआई फॉन्ट अप्लाई कर दूंगा।
और इसका फॉन्ट साइज दोस्तों मैं यहाँ पे वन सिक्स सिक्सटीन रख दूंगा और एंटर कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग पहले पेज पे आ जाते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से फाइंड के ऊपर क्लिक करेंगे, गो टू के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों मैं वन लिख दूंगा, क्योंकि दोस्तों मुझे पेज नंबर वन पे जाना है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे मैं वन लिख दूंगा और गो टू पे क्लिक कर दूंगा। और इतना करते ही दोस्तों मैं पहले पेज पे आ जाऊंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको इसे फॉर्मेटिंग करनी है तो दोस्तों आपको क्या करना है, इन सभी को सेलेक्ट करना है। यहाँ से दोस्तों आप बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, जो करना है दोस्तों आप इस तरह से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्वेश्चन का कलर चेंज करना है तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से दोस्तों आप क्वेश्चन का कलर चेंज कर सकते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है अगर उसे आपको ग्रीन करना है तो आप इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और then दोस्तों आप यहाँ से इसे ग्रीन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने हिसाब से जो है चीज़ों को सजा लेंगे, ठीक है। कई लोग ऐसे होते हैं कि कुछ इस तरह का पीडीएफ बनाना चाहते हैं, यानी कि दो दो कॉलम में पीडीएफ को बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस तरह का बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, लेआउट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कॉलम का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ क्लिक कर देना है और यहाँ से दोस्तों आपको टू कॉलम सेलेक्ट कर लेना है। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह का आपका कंटेंट बन जाता है, ठीक है। तो आपको जो पसंद हो, जैसा आप चाहे वैसा दोस्तों आप यहाँ से बना सकते हैं। बाकी तो दोस्तों अगर आपको इसका ई बुक बनाना है तो वो कैसे बना सकते हैं, उस पर तो दोस्तों पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है कि आप इसे जो है ई बुक कैसे बना सकते हैं, इसे कैसे डिजाइन कर सकते हैं, इसमें वाटरमार्क वगैरह कैसे लगा सकते हैं, पेज नंबर कैसे डाल सकते हैं, ये सब कुछ दोस्तों मैंने बता रखा है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको फाइल के ऊपर क्लिक करना है। फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, चेंज फाइल टाइप के ऊपर क्लिक कर देना है, या तो दोस्तों आप यहाँ से क्रिएट पीडीएफ के ऊपर क्लिक कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डेस्कटॉप डेस्कटॉप या जिस फोल्डर में इसे सेव करना चाहते हैं वो फोल्डर आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों इसका जो भी नाम देना चाहें इसका नाम दे देंगे और उसके बाद दोस्तों आपको पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप पब्लिश के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो आपका वर्ड डॉक्यूमेंट्स है ये आपका पीडीएफ बन जाएगा। जब दोस्तों ये आपका पीडीएफ बन जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जब दोस्तों आपका ये पीडीएफ बन जाएगा उसके बाद दोस्तों अगर आपको इसे यूज करके पढ़ाना है तो दोस्तों आप क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ओपन विथ। तो दोस्तों अगर आपको इसके ऊपर लिख लिख करके पढ़ाना है तो दोस्तों आप क्या करेंगे, ओपन विथ में आएंगे और उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इस पीडीएफ को माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर में ओपन करेंगे, ठीक है। अगर आपको इसके ऊपर लिख लिख करके पढ़ाना है तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसे माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर में ओपन कर लेना है। तो इस तरह से ये आपका माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से इसे फुल स्क्रीन कर लेंगे कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से माउस कर्सर को जब ऊपर लेकर के आएंगे तो यहाँ पे ये सारे बटन आपको दिखने लग जाएंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इसे पेज में फिट करा लेना है।
जब दोस्तों ये आपका पेज में फिट हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और देन दोस्तों आपको इसे जूम कर देना है कुछ इस तरह से। तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। इतना होने के बाद दोस्तों जब आप माउस कर्सर को ऊपर लेकर के आएंगे तो ये सारे बटन आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से ड्रॉ, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पेन आइकन पे क्लिक कर देना है, यानी कि आपको ड्रॉ टूल सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे ये पेन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से लिख लिख करके यहाँ पे पढ़ा सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप इसे जो है किसी भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर की मदद से इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और आप अपना जीके जीएस वाली वीडियो बना सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें करके बहुत ही कम समय में यानी कि पाँच मिनट में आप जो है 100 MCQs का PDF बना सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि 100 MCQs का PDF बनाना या 100 वन लाइनर जीके का PDF बनाना कितना आसान है। आई होप दोस्तों कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, जो भी चीज़ें आपको पढ़ाया है, ये आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप EdTech Mitra चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही ट्यूटोरियल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।